आज का संस्कृत का पेपर देख सकते हैं, आउट हो गया है दोस्तों। संस्कृत का सेकेंड सिटिंग का, सेकेंड सिटिंग वाले इसको दो बजे से पहले तक में इसको पूरा रट लेना है, यही आएगा आपके एग्जाम में। Same to same set C का वायरल हो गया है दोस्तों। कोई भी सेट रहे प्रश्न एक ही रहता है, बस नंबर अलग अलग रहता है। देख सकते हैं 2024 का है, आउट हो गया है दोस्तों, पूरा रट लेना है, ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, देख सकते हैं। एक से एक सौ तक प्रश्न रहेगा जिसमें पचास ऑब्जेक्टिव का आपको आंसर देना है, लेकिन मैं आपको पूरा सौ में सौ ऑब्जेक्टिव का आंसर बताने जा रहा हूँ। चलिए पहला सवाल कर रहा है, इंद्र ने कर्ण से छल क्यों किया? तो इसका राइट आंसर जो है आपका ए हो जाएगा, कृष्ण की सहमति के लिए। पूरा रट लेना है, ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, आउट हो गया है। दो नंबर प्रश्न कर रहा है, कर्ण भार रूपक के रचनाकार कौन है? तो इसका राइट आंसर आपका दो का डी हो जाएगा, महाकवि भास। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। तीन नंबर प्रश्न करें, अंगराज किसे कहा गया है? तो इसका राइट आंसर तीन का आपका ए हो जाएगा, कर्ण को कहा गया है। पूरा रट लीजिएगा, वायरल हो गया है दोस्तों, सेकंड सिटिंग वाले पूरा रट लेना है आपको। चलिए अगला प्रश्न देख सकते हैं, यहाँ 205 सी लिखा हुआ है, सेकंड सिटिंग का है, पूरा रट लेना है आपको। चार नंबर प्रश्न का है, अपने और पराये की गणना कौन करता है? तो इसका राइट आंसर चार का आपका बी हो जाएगा, संकुचित हृदय वाला। ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, आउट हो गया है, पूरा रट लेना आपको। पाँच नंबर का है, शत्रुता को कौन बढ़ाता है? तो इसका राइट आंसर पाँच का आपका ए हो जाएगा, स्वार्थ बढ़ाता है। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, सोलह छः नंबर का है, आगतीय शब्द किससे बना है? तो इसका राइट आंसर आपका छः का बी हो जाएगा, आ जोड़ गम जोड़ लियप से बना है। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, वीडियो को पूरा देखना है, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वायरल क्वेश्चन पेपर सबसे पहले मैं आपको दे रहा हूँ ओरिजिनल। सात नंबर प्रश्न देखिए क्या कर रहा है, सात नंबर प्रश्न कर रहा है, विधिलिंग लकार का रूप कौन सा है? तो इसका राइट आंसर आपका सात का डी हो जाएगा, पठैत जो है विधिलिंग लकार है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद कर लीजिएगा। आठ नंबर प्रश्न करा, अपवर्गीय तृतीया सूत्र से किस वाक्य में तृतीया विभक्ति हुई है? तो इसका राइट आंसर आपका आठ का सी हो जाएगा, सहयोजनेन कथम समाप्तवान, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद कर लीजिएगा। नौ नंबर प्रश्न करा, चरक और सुश्रुत ने किस शास्त्र का प्रवर्तन किया? तो नौ का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, आयुर्वेद, आयुर्वेद, आयुर्वेद शास्त्र, ठीक ना, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, पूरा रट लीजिएगा। दस नंबर प्रश्न करें, बृह बृहत संहिता के रचनाकार कौन है? तो इसका राइट आंसर आपका दस का ए हो जाएगा, वराह मिहिर। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, ग्यारह नंबर का है, वालकाय मोदकम रोचते वाक्य बालकाय पद में चतुर्थी विभक्ति किस सूत्र से हुई है? तो इसका राइट आंसर ग्यारह का ए हो जाएगा, रुच्यर्था नाम प्रियमाना। चलिए अगला प्रश्न आपका बारह नंबर का है कि पति इन पति शब्द के किस विभक्ति का रूप है? तो इसका राइट आंसर बारह का बी हो जाएगा द्वितीय। पूरा रट लीजिए दोस्तों, ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है। तेरह नंबर का है श्यामा में कौन सा स्त्री प्रत्यय है? तो तेरह का राइट आंसर सी हो जाएगा टाप। चलिए चौदह नंबर प्रश्न का करा है क्रिजोरकत्व से कौन सा पद बनेगा? तो इसका राइट आंसर आपका चौदह का डी हो जाएगा कार्यम। चलिए ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, सेकेंड सिटिंग वाले पूरा रट लेना आपको, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। पंद्रह नंबर का यादव पद में कौन सा तद्धित प्रत्यय है? तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा अन। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए सोलह नंबर, सोलह नंबर का रहा है कि सानच प्रत्यय से कौन सा पद बना है? इसका राइट आंसर सोलह का आपका सी हो जाएगा सेव सेव सेवमानस। चलिए सेवमानम सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सत्रह नंबर का रहा है किस पद में ठक प्रत्यय है? तो सत्रह का राइट आंसर डी हो जाएगा साहित्यिक। अठारह नंबर का रहा लक्ष्मी किसके पास जाती है? तो अठारह का राइट आंसर ये हो जाएगा परिश्रमी के पास जाती है। उन्नीस नंबर का रहा भिखन टोला देखने कौन आया था? तो उन्नीस का राइट आंसर बी हो जाएगा अध्यापक आया था। चलिए अगला प्रश्न बीस नंबर का रहा स्वामी दयानंद ने किस संस्था की स्थापना की? तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा आर्य समाज की स्थापना की। ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, पूरा रट लेना है सेकंड सिटिंग वाले, एग्जाम हॉल में जाने से पहले इसको घोल के पी लीजिए। इक्कीस नंबर का रहा किस शब्द में विसर्ग संधि नहीं है? तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा विद्यापति राशित। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न आपका बाईस नंबर का रहा है किस वाक्य में यनांग विकार सूत्र से तृतीया विभक्ति हुई है? तो इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा दिनेशः कर्णेन बधिरा अस्ति। चलिए अगला प्रश्न आपका तेईस का रहा है यत सर्वनाम के प्रथमा विभक्ति एक वचन का रूप कौन सा है? तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा यह। चलिए अगला प्रश्न आपका चौबीस नंबर का है कि हिमालयात गंगा प्रवहति वाक्य हिमाल हिमालयात पद में पंचमी विभक्ति किस सूत्र से हुई है? तो इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा भूह प्रवह। चलिए पच्चीस नंबर का है चयनम का संधि विच्छेद क्या होगा? तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा चय जोड़ अनम। पूरा रट लीजिए सेकेंड सिटिंग वाले। छब्बीस नंबर का राज जोड़ छत्रम की संधि होगी, तो इसका राइट आंसर आपका ए हो जाएगा राज छत्रम। सत्ताईस नंबर का रहा उ जोड़ ओ के मेल से कौन सा वर्ण बनेगा? तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा ओ बनेगा। चलिए अट्ठा देख सकते हैं यहाँ सेकंड सिटिंग लिखा हुआ है, सेकंड सिटिंग सेट सी, ठीक ना, वायरल हो चुका है पेपर, पूरा रट लेना आपको। अट्ठाईस नंबर प्रश्न का रहा है आपका कि किस शब्द में समाहार द्विगु समास है, तो इसका राइट आंसर आपका अट्ठाईस का ए हो जाएगा पंचतंत्रम। चलिए उनतीस नंबर का है घन इव श्यामा का समस्त पद समस्त पद क्या होगा? तो उनतीस का राइट आंसर सी हो जाएगा घन श्यामा। चलिए अगला प्रश्न तीस नंबर का है लंबोदरह में कौन समास है? तो तीस का राइट आंसर डी हो जाएगा बहुव्रीहि समास है। चलिए इकतीस नंबर का है पाटलिपुत्र किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा गंगा, गंगा नदी के किनारे अवस्थित है। पूरा रट लीजिए सेकेंड सिटिंग वाले, आप लोग कमेंट कीजिएगा तो हम सब्जेक्टिव भी इनका अपलोड कर देंगे, ठीक ना। सब्जेक्टिव क्वेश्चन हम दिखा देंगे आपको क्या क्या पूछा गया है। बत्तीस नंबर प्रश्न का है राजशेखर का प्रमुख काव्य ग्रंथ कौन है? तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा काव्य मीमांसा। तैतीस नंबर का है छोटे से भी छोटा और बड़े से भी बड़ा क्या है? तो तैतीस का राइट आंसर सी हो जाएगा आत्मा। चौंतीस नंबर का है नदियां समुद्र में कैसे मिलती है? तो चौंतीस का राइट आंसर डी हो जाएगा, डी हो जाएगा नाम और रूप को छोड़कर, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पैंतीस नंबर का है इत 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 स्ततः का संधि विच्छेद क्या होगा? तो पैंतीस का राइट आंसर डी हो जाएगा इतः जोड़ स्ततः। चलिए छत्तीस नंबर प्रश्न का है दुर्गत में कौन सा उपसर्ग है? तो छत्तीस का राइट आंसर बी हो जाएगा दूर उपसर्ग है। सैंतीस नंबर का है पुरुष परीक्षा का विग्रह क्या होगा? तो सैंतीस का राइट आंसर ये हो जाएगा पुरुष से पुरुष परीक्षा। उसके बाद आपका अड़तीस नंबर का है कर्तु कर्तु किस शब्द का रूप है? तो इसका राइट आंसर अड़तीस का सी हो जाएगा कर्तृ। उनचा उनचालीस नंबर का है इच्छति किस धातु का रूप है? तो उनचालीस का राइट आंसर डी हो जाएगा इस। चलिए चालीस नंबर का है कौन क्रिया के संपादन में स्वतंत्र होता है? तो चालीस का राइट आंसर ये हो जाएगा कर्ता। चलिए इकतालीस नंबर प्रश्न का है नेच्छा नेच्छामी नेच्छामी किसने किसने बार बार कहा? तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा शक्र। चलिए बयालीस नंबर प्रश्न का है व्याघ्रपथी कथा पाठ में किसके लिए कौनते शब्द का प्रयोग हुआ है? तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा युधिष्ठिर, युधिष्ठिर के लिए प्रयोग हुआ है। तैतालीस नंबर का है नीति श्लोका पाठ महाभारत के किस पर्व से संकलित है? तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा उद्योग पर्व। पूरा रट लीजिए दोस्तों, वायरल क्वेश्चन पेपर है। चौवालीस नंबर का अह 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 महापंके महापंके पतितो पतितो इस पतितो इसी किसने कहा? तो इसका राइट आंसर आपका चौवालीस का ए हो जाएगा बाघ ने कहा, बाघ इसका राइट आंसर हो जाएगा। पैंतालीस का है मंदाकिनी वर्णम पाठ के कवि कौन है? तो इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा वाल्मीकि है। मंदाकिनी वर्णम पाठ के कवि कौन है? तो वाल्मीकि है। छियालीस नंबर का स्वामी दयानंद का परिवार किसका उपासक था? तो इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा शिव का। चलिए सैंतालीस नंबर का राम प्रवेश राम उच्च विद्यालय में कौन सा स्थान प्राप्त किया? तो इसका राइट आंसर आपका डी हो जाएगा पहला, पहला प्राप्त किया। चलिए अड़तालीस नंबर का आचार का हनन किससे होता है? तो अड़तालीस का राइट आंसर ये हो जाएगा अल, अलक्षण से होता है। आचार का हनन किससे होता है? अलक्षण से, याद रखिएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
उनचास नंबर का है भारतीय संस्कृति की अद्वितीय विशेषता क्या है? तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा संस्कार। चलिए पचास नंबर का है भवंती डॉट डॉट पुरुषा सुरत्वत, तो इसका राइट आंसर आपका पचास का बी हो जाएगा भूया। चलिए इक्यावन नंबर प्रश्न आपका कह रहा है किस शब्द में अंग उपसर्ग है? तो इसका राइट आंसर इक्यावन का ए हो जाएगा आहार। बावन नंबर का है दुर् दुर्ममम दुर्गमम शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो इसका राइट आंसर बावन का बी हो जाएगा दूर। तिरपन नंबर प्रश्न करा बही के योग में कौन सी विभक्ति होगी? तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा द्वितीया होगी। रट लीजिएगा, वायरल क्वेश्चन पेपर है पूरा, एक बार में याद नहीं होता है तो वीडियो को फिर से देख लीजिए, पूरा रट लीजिए, यही पेपर आएगा हंड्रेड परसेंट आज यही आएगा। चौवन नंबर प्रश्न कर रहा है तुम तुमर्थाच भावा भावाचनाथ सूत्र से चतुर्थी विभक्ति किस वाक्य में प्रयुक्त हुई है? तो चौवन का राइट आंसर बी हो जाएगा राम रामनाय क्रुद्यति, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए पच्चीस नंबर का है कर्ता कारक में कौन सी विभक्ति होती है? तो पचपन का राइट आंसर ये हो जाएगा प्रथमा। चलिए छप्पन नंबर का है भवत शब्द के सप्तमी विभक्ति का रूप कौन सा है? तो छप्पन का राइट आंसर बी हो जाएगा भवतसु। संतावन नंबर प्रश्न का है सखा पद का मूल रूप क्या है? तो संतावन का राइट आंसर सी हो जाएगा सखी। चलिए अंठावन नंबर का है विभेति में कौन सी धातु है? तो इसका राइट आंसर अंठावन का बी हो जाएगा भी। उनसठ नंबर का है दृश्य धातु के लिरिट लकार का रूप कौन सा है? तो इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा दृक्ष्यति। साठ नंबर का है किस शब्द में अनियर प्रत्यय है? तो साठ का राइट आंसर डी हो जाएगा पठनीयम। इकसठ नंबर प्रश्न का है अहो अहो अमीम अमीमान अमी अहो अमीसाम किम करी डॉट डॉट स्पृहा ही न, यह पद किस पुराण से संकलित है? तो इसका राइट आंसर इकसठ का डी हो जाएगा भागवत पुराण। बासठ नंबर का है विभिन्न जाति और धर्म के लोग भारत में कैसे रहते हैं? तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा एक तत्व भाव से। तिरसठ नंबर का है सप्तपदी कर्मकांड किस संस्कार में होता है? तिरसठ का राइट आंसर बी हो जाएगा विवाह, विवाह संस्कार में होता है। चौंसठ का है भारतीय संस्कृति में कितने संस्कार होते हैं? तो चौंसठ का राइट आंसर आपका चौंसठ का राइट आंसर सी हो जाएगा सोलह। चलिए अगला प्रश्न आपका पैंसठ का है विनय किसका नाश करता है? तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा आकृति का। उसके बाद छियासठ का है उत्तम शांति क्या है? तो छियासठ का राइट आंसर ए हो जाएगा क्षमा, क्षमा उत्तम शांति है। सड़सठ का है अस्योत्तरम में कौन संधि है? तो इसका राइट आंसर सड़सठ का ए हो जाएगा स्वर। चलिए अड़सठ नंबर का है किस शब्द में वी उपसर्ग नहीं है? तो वह आपका आंसर हो जाएगा बी वेदह शब्द में भी उपसर्ग नहीं है।
उनहत्तर नंबर का है किस समास का पहला पद अव्यय होता है? तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा अव्ययी भाव। अव्ययी भाव समास का जो है पहला पद अव्यय होता है। सत्तर का है चार्थे द्वंद्व का उदाहरण कौन सा है? तो सत्तर का राइट आंसर डी, डी हो जाएगा धर्मार्थ कामा, धर्मार्थ कामा। चलिए इकहत्तर का है वर्तमान वर्तमानम में कौन सा प्रत्यय है? तो इकहत्तर का राइट आंसर बी हो जाएगा सानच। बहत्तर का है त्व प्रत्यय किस शब्द में है? तो बहत्तर का राइट आंसर सी हो जाएगा देवत्वम में। चलिए तिहत्तर का है स्त्री प्रत्यय कितने हैं? तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा छः। स्त्री प्रत्यय कितने हैं याद रखिएगा छः, पूरा रट के जाइए। चौहत्तर का है अश्व जोड़ टाप से कौन सा शब्द बनेगा? तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा अश्व। पचहत्तर का है क्षत्रिय शब्द में कौन सा तद्धित प्रत्यय है? तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा अन। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, छिहत्तर का है अवैर करुणा और मैत्री भाव से किसकी उत्पत्ति होती है? तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा शांति की। चलिए अगला प्रश्न आपका सतहत्तर का है कि शास्त्रकारा पाठ में उठकर सादर अभि अभिवादन कौन करते हैं? तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा छात्रगण। चलिए अठहत्तर का है न्याय दर्शन के प्रवर्तक कौन है? तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा गौतम। उनासी का है कि दुख का विषय क्या है? तो इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा ओ शांति। चलिए अस्सी नंबर का है कर्ण शक्र को चौथी बार क्या देना चाहा? तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा सोना देना चाहा। पूरा रट लीजिए, ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, सेकेंड सीटिंग वाले पूरा रट लेना है। इक्यासी का है डी ए वी विद्यालय की स्थापना किसने की? तो इक्यासी का राइट आंसर डी हो जाएगा स्वामी दयानंद के अनुयायियों ने। चलिए बेरासी का है मंदाकिनी वर्णम पाठ रामायण के किस कांड से संकलित है? तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा अयोध्या कांड। तिरासी का है राम मंदाकिनी की शोभा किसको दिखा रहे हैं? तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा सीता को दिखा रहे हैं। चौरासी का है पथिक स्नान करने कहाँ गया? तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा तालाब, तालाब में गया। चलिए पचासी का है दान किसको देना चाहिए? तो पचासी का राइट आंसर बी हो जाएगा दरिद्र को देना चाहिए, या दरिद्र के जगह गरीब भी हो सकता है, ठीक ना। चलिए छियासी का है सुंदर जोड़ तल से कौन सा शब्द बनेगा? तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा सुंदरता। उसके बाद सतासी का है क्रीडतु किस लकार का रूप है? तो सतासी का राइट आंसर डी हो जाएगा लोट। अठासी का है हरिण जोड़ दीप से कौन सा शब्द बनेगा? तो अठासी का राइट आंसर बी हो जाएगा हरिणी। उसके बाद आपका नवासी का है गुरुत्वर, गुरुत्वर शब्द किससे बनेगा? तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा गुरु जोड़ तरफ से। उसके बाद नब्बे का है लिखित वान में कौन प्रत्यय है? तो इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा कत्वतु। उसके बाद इक्यानवे का है कि मैथिली भाषा के कवि कौन है? तो इक्यानवे का राइट आंसर बी हो जाएगा विद्यापति। अगला प्रश्न का है आलसशाला में आग कब लगाई गई? तो बिरानवे का राइट आंसर सी हो जाएगा जब सब सो रहे थे।
चलिए अगला प्रश्न आपका तिरानवे का है कि लौकिक संस्कृत साहित्य में लगभग कितनी कवित्रियों के पद मिलते हैं? तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा चौबीस। चलिए अगला प्रश्न आपका चौरानवे का है सर्व शुक्ला सरस्वती किसने कहा है? तो चौरानवे का राइट आंसर ये हो जाएगा दंडी। उसके बाद पंचानवे का है जगत जोर गौरवम की संधि क्या होगी? तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा जगत गौरवम। उसके बाद आपका छियानवे का ई जोड़ ओ के मेल से कौन सा वर्ण बनेगा? छियानवे का राइट आंसर सी हो जाएगा य। संतानवे का है नीलम नील, नीलम उत, उत्प नीलम उत्पलम का समस्त पद कौन सा है? तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा नीलो नीलोत्पलम। अंठानवे का सर्वतः के योग में कौन सी विभक्ति होगी? तो अंठानवे का राइट आंसर ये हो जाएगा द्वितीया। निन्यानवे नंबर प्रश्न करा सह पद का मूल रूप क्या है? तो निन्यानवे का राइट आंसर बी हो जाएगा तत्व। एक सौ नंबर लास्ट प्रश्न करा ज्ञा धातु के लट लकार का रूप कौन सा है? तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा जानाती। तो दोस्तों एक सौ में एक सौ मैंने आपको ऑब्जेक्टिव बता दिया, इसमें आपको पचासे बनाना है, रट के जाइएगा, यही सेम टू सेम पेपर आएगा। सेकेंड सिटिंग वाले अगर आपको सब्जेक्टिव चाहिए तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, सब्जेक्टिव भी डाल देंगे।